मुंबई के सत्र न्यायले ने गैंग्स्टर छोटा राजन और तीन अन्य को जबरन वसूली के मामले में दो साल गैद की सजा सुनाई है छोटा राजन के उपर साल 2015 में पन्वेल के बिल्डर नंदु वाजेकर को धमका कर 26 करोड की जबरन उगाही करने का रोप है अब आपको बताते हैं पूरे मामले के बारे में कि क्यूं छोटा राजन को दो साल की सजा होई है साल 2015 में छोटा राजन के उपर पन्वेल के बिल्डर नंदु वाजेकर को धमका कर 26 करोड की एक्स्टॉर्शन मनी मागनी का रोप है साल 2015 में नंदु वाजेकर ने पुड़े में एक जमीन खरीदी थी जिसके एवज में एजेंट परमानन ठककर जो की फिलहाल वांटेर है उसको 2 करोड रोपे कमीशन के रूप में देना तै हुआ था लेकिन ठककर को और पैसे चाहिए थे जो की वाजेकर को मन्जूर नहीं था जिसके बाद ठककर ने छोटा राजन से संपर्ग साधा और बिल्डर को धमका कर 2 करोड से जाधा के रकम वसूल ले की कोशिश की फिलहाल ठककर फरार है आपको बता दें कि मुंबई में ये तीसरा केस है जिसमें छोटा राजन को सजा हुई है इसके अलावा दिल्ली में जाली पासपोर्ट मामले में भी छोटा राजन को सजा हो चुकी है वीडियो डेस्क अमरुजाला डॉट कॉम अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें